इससे बोचहा की जनता अब उब चुकी है। अब ये जनता, अब ये लोग नहीं चाह रहा है कि धन बल और पूंजी, पूंजीवाद और परिवारवाद बोचहा में चले। मतलब कि उनसे कुछ नहीं हो रहा है, उनका पति जब छुट्टी में रहेंगे तो संडे के काम करेंगे। ये ऐसा तो है, चल रहा है बोचहा विधानसभा में। मैं वीआईपी से देने, इस्तीफा देने वाला पहला शख्स हूँ, क्योंकि जिससे मेरी विचारधारा नहीं मिलती है मैं उसके साथ गठबंधन और मैं रहना भी नहीं चाहता हूँ। तो हम बोले कि मुकेश जी अब चले गए, उनका जाना था, वो जहाँ थे चले गए, लेकिन जो भी उनके साथ हुआ है वो गलत हुआ है। हम अगर यहाँ से अगर निकलते हैं, हमें बोचहा की जनता अगर आशीर्वाद देती है तो हमारा सोच है कि जो दुख में रहे उसका साथ देना चाहिए। और जनता अगर भारतीय जन परिवार पार्टी के तरफ से अगर हम चुनाव जीत कर आते हैं तो हम बहुत पहले सबसे प्राथमिकता हम मुकेश जी को देंगे, उनका साथ देंगे, उनके साथ रहेंगे।
बोचहां के चुनावी समर में कई प्रत्याशी अपना भाग्य आजमा रहे हैं। कई लोग दल से हैं, कई लोग निर्दलीय भी हैं। ऐसे में कई प्रत्याशी ऐसे भी हैं जो पुराने समय में नेताओं के साथ रहे हैं और वो नेता आज Bihar की राजनीति में सक्रिय भूमिका निभा रहे हैं। हम बात राजेश जी का कर रहे हैं। राजेश राम रमैया इनका नाम है। बीजेपी यानी भारतीय जन परिवार पार्टी के द्वारा समर्थित उम्मीदवार हैं। इनसे बात करेंगे। लगातार यहाँ देखा जा रहा है कि एक तरफ बेबी कुमारी हैं, निर्दलीय भी जीत जाती हैं, दूसरी तरफ रमई राम आठ बार के विधायक हैं, तीसरी तरफ मुकेश सहनी हैं। इन दिग्गजों के बीच में आप उतर रहे हैं, दूसरी बार उतर रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, कितनी संभावनाएं हैं, क्या टक्कर है आपकी?
आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं राजेश राम रमैया, भारतीय जन परिवार पार्टी समर्थित उम्मीदवार। मैं इससे पहले भी बोचहा में चुनाव लड़ा और अच्छा खासा वोट हमारे पास आया और बोचहा के जनता ने जितना हमें मत दिया मैं उतना का विधायक हूँ। और रही बात की धन बन वाले लोग जो बोचहा में उतर रहे हैं, उससे परिवारवाद की राजनीति, वंशवाद की राजनीति और पूंजीवाद की राजनीति, इससे बोचहा की जनता अब उब चुकी है। अब ये जनता, अब ये लोग नहीं चाह रहा है कि धन बल और पूंजी, पूंजीवाद और परिवारवाद बोचहा में चले।
लगातार हम क्षेत्र का निरीक्षण कर रहे हैं जिसमें कुछ बातें निकल कर सामने आ रही है। पुराने जो कैंडिडेट्स हैं उनके खिलाफ लोगों में अविश्वास है। लोगों का मानना है कि कई कैंडिडेट्स दल बदल के आए हैं, कई कैंडिडेट्स ऐसे भी हैं जो जीत कर जाते हैं लेकिन यहाँ के विधायक वो नहीं बनते हैं, उनके पति यहाँ का विधानसभा चलाते हैं।
जी, ऐसे जो बात आप सुने हो बात सही है, क्योंकि वो संडे को वर्क करते हैं। जीतने के बाद जब निर्दलीय जीत जाते हैं तो उनसे जो कोई काम करवाया जाता है तो कहते हैं कि संडे के करिएगा, मतलब कि उनसे कुछ नहीं हो रहा है, उनका पति जब छुट्टी में रहेंगे तो संडे के काम करेंगे। ये ऐसा तो है, चल रहा है बोचहा विधानसभा में।
अच्छा, एक और बात निकल कर सामने आ रही है, आप पहले सहनी जी के साथ भी थे, उनके संगठन में सक्रिय सदस्य भी थे। सहनी जी के साथ Bihar में जो हुआ सब लोगों ने देखा, इसको कैसे देख रहे हैं?
देखिए, सहनी जी के साथ हम कुछ महीनों थे और जब हम उनके घर पे गए, मछली चावल खाए और जब उनकी पार्टी को जब हम ज्वाइन किए तो अब उनको बोले कि देखिए आपके साथ हम पाँचों नौ उनको जोड़ के बोले थे कि हम आपके साथ हैं, बशर्ते कब, जब तक आप आरजेडी के साथ हैं। आरजेडी के साथ है तो आपके साथ हम हैं। जिस दिन आप आरजेडी के साथ दामन छोड़ के आप हटिएगा, मैं ट्वेंटी फोर आवर में पार्टी छोड़ दूँगा। और मैं तेईस घंटा के अंदर मैंने पार्टी छोड़ा और एक न्यूज़ बना, दैनिक जागरण और दैनिक भास्कर में न्यूज़ बना था कि वीआईपी का गद्दावर नेता राजेश राम रवैया ने वीआईपी से दिया इस्तीफ़ा। मैं वीआईपी से देने इस्तीफ़ा देने वाला पहला शख्स हूँ, क्योंकि जिससे मेरी विचारधारा नहीं मिलती है मैं उसके साथ गठबंधन और मैं रहना भी नहीं चाहता हूँ। तो मेरा विचारधारा नहीं मिलता है बीजेपी से, तो मैंने उसके साथ जाने का कोशिश नहीं किया। तो हम बोले कि मुकेश जी अब चले गए, उनका जाना था, वो जहाँ थे चले गए, लेकिन जो भी उनके साथ हुआ है वो गलत हुआ है। हम अगर यहाँ से अगर निकलते हैं, हमें बोचहा की जनता अगर आशीर्वाद देती है, तो हमारा सोच है कि जो दुख में रहे उसका साथ देना चाहिए। और जनता अगर भारतीय जन परिवार पार्टी के तरफ से अगर हम चुनाव जीत कर आते हैं तो हम बहुत पहले सबसे प्राथमिकता हम मुकेश जी को देंगे, उनका साथ देंगे, उनके साथ रहेंगे। और हमारे अध्यक्ष है पृथ्वी कुमार माली जी, उनसे भी कहेंगे कि इनके कंधे को मजबूत करिए और हम लोग साथ चलेंगे।
Bihar में लगातार वो पंद्रह फीसदी आरक्षण बढ़ाने की भी बात कर रहे हैं, गरीबों को लेकर काफ़ी सजग हैं। देखा जा रहा है कि लालू प्रसाद यादव के बाद लगातार जो उठा, आवाज़ उठा रहे हैं सहनी जी हैं। ऐसे में भाजपा उनके साथ क्या Bihar में की, वो सभी लोगों ने देखा। तो भाजपा की ये रणनीति पहले से भी रही है, जदयू के नेताओं को भी उन्होंने तोड़ा है। क्या आने वाले दिनों में इस प्रकार की कई संभावनाएं बनती है कि यहाँ से हो या कई जगहों से दूसरे लोग जीत कर आए? तो
देखिए, थोड़ा गलती तो मुकेश जी किए हैं, जिनका उनको पछतावा होना चाहिए, और वो जो गलती की है उनका आज पछतावा होगा भी, लेकिन घमंड से कुछ नहीं चलता है, उनको धरातल पे आना होगा। और रही बात बीजेपी की, तो वो चाहते हैं कि लालू यादव जी जैसे ख़त्म हो गए तो उभरता हुआ चेहरा मुकेश जी हैं, तो इनको कैसे दबाया जाए, इनको दबाने की कोशिश किया जा रहा है Bihar में। हम इनको Bihar में आने वाले कल का सीएम मानते थे, अति पिछड़े का नेता ये बहुत अच्छे थे, हम इनको सीएम मानते थे। इसके लिए हम लोग सोचे कि नहीं ये आगे बढ़ेंगे। जब भी कोई मजबूत व्यक्ति आगे चलता है तो पीछे कमज़ोर व्यक्ति उसका कंधा धर के साथ चलता है।
भाजपा का इतना विरोध क्यों कर रहे हैं, क्या कारण है भाजपा के इतना विरोध का?
देखिए, भाजपा का विरोध ये नहीं है, उनकी नीति साफ नहीं है। जो जिस तरह आज देखिए प्राइवेटेशन ख़त्म कर रहा है, इसके लगता है जैसे कि आरक्षण ख़त्म कर देंगे। एक आरक्षण ख़त्म करने की सीढ़ी है प्राइवेटेशन ख़त्म करना। और जिस तरह कोरोना काल में लोगों को तकलीफ़ें हुई, जिस तरह मजदूर को असुविधा हुई, आप आठ सौ करोड़ के प्लेन पर चलिएगा, आप सूट बूट पहनिएगा, और जनता को क्या मिल रहा है वो है? जब से वो गद्दी पर बैठे हैं तब से तो भारत का बेड़ा गर्क ही हो चुका है। लेकिन रही बात, जनता थोड़े भावनाओं में बह जाते हैं, कुछ अंधभक्त हो जाते हैं जो उनके तरफ अट्रैक्टिव हो जाते हैं। और बात रही कि जिस तरह चला जा, अभी यूपी का चुनाव वो जीते हैं, उससे वैसा लगता है कि ये सारा एक सेटिंग का खेला है और वो और कुछ नहीं है।
अच्छा, एक और बात निकल कर सामने आ रही है, संकल्प पत्र आपने जारी किया है, क्या मुद्दा है, प्रमुखता से किन मुद्दों को लेकर आप क्षेत्र में जा रहे हैं?
देखिए, हम संकल्प पत्र जारी किए हैं 500 के स्टाम्प पेपर पर। हम अपने मतदाता बंधुओं को, जनता को, हम अपने वोटरों को ये दर्शाना चाह रहे हैं कि देखिए, आपसे जो बात करके, वादा करके जो नेता जाते हैं, उनसे पूछिए कि आप क्या करिएगा। वो लिख करके देते हैं स्टाम्प पेपर पर, नहीं देंगे। राजेश रमैया लिख करके दे रहा है, क्योंकि लिख करके देंगे तो एक साल में काम नहीं करेगा, दो साल में कैंडिडेट काम नहीं करेगा, तीसरा साल में अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमारे विरुद्ध एफआईआर दर्ज कर सकते हैं और मेरी कुर्सी जा सकती है और मुझ पर 420 का केस हो सकता है। मैं सभी मतदाता बंधुओं से ये कहना चाहूँगा कि जो भी कैंडिडेट आपके पास वोट के लिए आते हैं, उनसे सवाल कीजिए कि आप भी राजेश रमैया के जैसा 500 के स्टाम्प पेपर पर लिख के दीजिए कि जो हमें सुविधा है वो सुविधा आप हमें देंगे तो हम आपको मत देंगे।
क्या लग रहा है, स्थिति क्या है क्षेत्र में? तो रोज़ घूम रहे हैं आप।
देखिए, स्थिति ऐसी है कि हम लोग मजबूती, पिछले बार मजबूती से लड़े थे, इस बार भी मजबूती से हम लड़ रहे हैं। जनता हम पे विश्वास बढ़ा रही है। लोग खुद पर खुद फ़ोन करके अपने गांव, अपने घर, अपने मोहल्ला, अपने कस्बे बुला रहे हैं कि आप आइए, आप आइए। कुछ विरोधी पार्टी के लोग भी हमारे पास समर्थन देने के लिए दे रहे हैं, अंदर से आ रहे हैं, दे रहे हैं। नाम इसमें हम नहीं बताएंगे कि कौन हमें समर्थन दे रहे हैं। इस तरह और जो हमारा जो संकल्प पत्र जारी किए हैं, जो हमारा एजेंडा है, उस पहली एजेंडा में हम आपके चैनल के माध्यम से ये कहना चाहते हैं कि बिजली एक बहुत बड़ी समस्या है। हम जब अपने पंचायत की समस्या को देखने, हम जब पंचायत में और विधानसभा में उतरे तो हमने देखा कि वहाँ लोग बिजली से ज़्यादा परेशान हैं। किसी का बिल लाख है, पचास हज़ार है, चालीस हज़ार है, बीस हज़ार है, इस तरह का जिसका बिल है उसे पाँच हज़ार, दस हज़ार के चक्कर में उसको लाइन काट दिया जाता है। नीतीश कुमार जी 24 आवर बिजली देने की बात करते हैं। बिजली तो मिल रहा है, लेकिन जिनके पास बिल ज़्यादा हो चुका है उनका बिल बिजली काट दिया जा रहा है। बिजली काट दिया जा रहा है तो वो तो अंधेरे में रह रहे हैं, तो फिर उनको बिजली मिला कैसे? आप जो बीपीएल कार्ड पर एक बॉल लगाने की बात कर रहे हैं कि एक बॉल हम फ्री दे रहे हैं जलाने के लिए, फिर एक साल के बाद आप एक साल के बाद उसी व्यक्ति को दस हज़ार रुपया, पंद्रह हज़ार का बिल भेज देते हैं। वो फिर उसका ब्याज जोड़ा जाता है, उसका ब्याज से तीन गुना हो जाता है, नहीं जमा कर पाता है, उसका लाइन काट देते हैं। तो बिजली बहुत बड़ी समस्या है। इस बिजली को लेकर के हम विधानसभा में उतरे हैं कि अगर हम भारतीय जन परिवार पार्टी के समर्थित उम्मीदवार अगर जीत कर यहाँ आते हैं तो हम विधानसभा में मांग करेंगे कि गरीबी रेखा के नीचे से 100 यूनिट बिजली फ्री दिया जाए, सामान्य सभी वर्ग को 75 यूनिट बिजली की लड़ाई हम जहाँ विधानसभा से लड़ेंगे और ये दिवा दिलवा कर रहेंगे हम।
जी, इनका शपथ पत्र भी है और ये लिखकर भी दे रहे हैं जनता को, यानी Bihar में या देश में कहीं भी जब चुनाव होते हैं तो जनता को विश्वास नहीं होता है कि नेता जीत कर जाएंगे तो क्या करेंगे। इन्होंने तो लिख कर दे दिया है। अब बोचहा विधानसभा की जनता इन्हें आशीर्वाद देती है या एक बार फिर से पुराने कैंडिडेट्स जो लगातार आते रहे हैं वो उनकी वापसी होती है। फिलहाल इंतज़ार करना होगा चुनावी परिणाम का।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।